स्टार्टिंग में हम देखते हैं इचिगो खुद से बोलता है, गांजू कहाँ होगा? इकाकू ने बोला था कि वो स्क्वाड इलेवन की फिफ्थ सीट वाला सोल रिपर है, मुझे गांजू को बचाना होगा। तभी इचिगो ज़ोर से गांजू चिल्लाता है तो कुछ सोल रिपर इचिगो के पीछे भागने लगते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है गांजू पर। तभी गांजू वापस से गड्ढे के वहाँ पहुँच जाता है और बोलता है, यहाँ कितने गड्ढे हैं? और तो सोल रिपर बोलता है, ये लास्ट है तुम्हारे लिए। तभी गांजू बोलता है, अगर इस गड्ढे में मैं गिर जाऊंगा तो तुम मेरा पीछा नहीं करोगे। तो सोल रिपर बोलता है, ठीक है चले जाना, पर मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, अगर तुम इस गड्ढे में गए तो ये गड्ढे सेकी सेकी पत्थर से बना हुआ है, ये तुम्हारी सारी स्पिरिट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेगा। तभी सोल रिपर गांजू पर अटैक करता है और गांजू बच जाता है। तभी सोल रिपर बोलता है, मैंने तुम्हें डैमेज दिया था पहले, वो अभी भी हील नहीं हुआ है, मैं तुम्हें जल्दी हरा दूंगा। ये तो नेचुरल है, ब्यूटीफुल लोग हमेशा अगली लोगों को हरा ही देते हैं, यहाँ मेरा पॉइंट है। तभी इचिगो की आवाज़ आती है, गांजू। तभी सोल रिपर बोलता है, ये तुम्हारा नाम बुला रहा है, तुम्हारा फ्रेंड। तभी गांजू बोलता है, तुम कुछ भूल रहे हो, वो यहाँ आवाज़ लगा रहा है क्योंकि उसने तुम्हारे पार्टनर को हरा दिया है। तो सोल रिपर शॉक हो जाता है और तभी गांजू अपनी पॉकेट में से कुछ बॉम्ब निकालता है और सोल रिपर पर फेंक देता है। तभी सोल रिपर तभी वो बॉम्ब सोल रिपर को डिस्ट्रैक्ट कर देते हैं और गांजू वहां से भाग जाता है। तभी सोल रिपर मारता है गांजू को। तभी गांजू अपने सैंड नीचे यूज करता है और खुद से बोलता है, मुझे पेशेंस रखना होगा, मुझे अपना कीडो तभी यूज करना होगा जब सोल रिपर का ध्यान ना हो। तभी गांजू के पीछे सोल रिपर आता है और गांजू को डैमेज देता है। तभी गांजू को सही मौका मिल जाता है और वो अपनी सैंड जहाँ जहाँ गिराई थी वो एक्टिवेट कर देता है। तभी सोल रिपर नीचे अटक जाता है। तभी गांजू अपना सीक्रेट सैंड मेथड यूज़ करता है और चारों बाजू से सैंड आती है और सोल रिपर वहाँ से हवा में उड़ जाता है। तभी गांजू अपने पॉकेट में से एक और बड़ा बम निकालता है और सोल रिपर पर फेंक देता है। तभी इचिगो पीछे जितने भी सोल रिपर थे, इचिगो ने सबको हरा दिया होता है। तभी केनपाची इचिगो को ढूँढने की कोशिश करता है। तभी सीन शिफ्ट होता है ओरियो और ओरिहिमे पर। तभी ओरिहिमे के पीछे एक सोल रिपर आता है और वो अटैक करता है ओरिहिमे पर और ओरियो ओरिहिमे को अपनी स्पीड से बचा लेता है। तभी सोल रिपर बोलता है, मैं तुम्हें दस सेकंड देता हूँ, तुम तब तक यहाँ से भाग जाना। तभी ओरिहिमे अपने मन में सोचती है कि उर्यू की स्पीड बढ़ गई है। योरोइची ने सही कहा था, उर्यू ट्रेनिंग कर रहा था। तभी वो सोल रिपर अटैक करता है उर्यू और ओरिहिमे पर। तभी ओरिहिमे ताज सुबाकी को बुलाती है और कॉन्टेंशन टू आई रिजेक्ट करती है, पर ओरिहिमे का एम बिगड़ जाता है क्योंकि ओरिहिमे सोल रिपर को मारना नहीं चाहती थी। तभी सोल रिपर सुबाकी पर अटैक कर देता है अपने जानपाक्टो से और सुबाकी वहां से चला जाता है। तभी सोल रिपर बोलता है, तुम किसी को नहीं मार सकती और इस अटैक से भले तुमने होलो को मारा हो, पर तुम इस अटैक से मुझे कुछ नहीं कर सकती। तभी सोल रिपर अटैक करता है ओरिहिमे पर। तभी उर्यू अपने एरो से ओरिहिमे को बचा लेता है और बोलता है, तुम मुझसे फाइट करो, इससे नहीं। तभी सीन शिफ्ट होता है रुकिया पे। वहाँ पे वही सोल रिपर आता है और बोलता है, जब रुकिया वहाँ पे थी तभी रुकिया जेल में मैं ही साफ करता था और अभी वो यहाँ पे है, तो मैंने सोचा कि यहाँ पे सफाई कर दूँ। तभी दूसरे सोल रिपर हनातुरो को वहाँ से भगा देते हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं बहुत सारे सोल रिपर इचिगो पर अटैक करते हैं तो इचिगो वहाँ से भाग जाता है। तभी सीन शिफ्ट होता है वापस से उर्यू पर। तभी उर्यू को देख के ओरिहिमे मन में बोलती है कि उर्यू को का वो बहुत स्ट्रांग हो गया है और उर्यू की स्पिरिचुअल प्रेशर भी स्ट्रांग लग रही है। उर्यू ने अपने में बहुत प्रैक्टिस की होगी अकेले में। तभी सोल रिपर अपने जानपाक्टो का नाम बोलता है, अपने पंख फैलाओ सुजुकाई गरासु। तभी उसकी जानपाक्टो बहुत सारे निंजा स्टार में बदल जाती है। तभी वो सोल रिपर अपना इंट्रो देता है, मैं स्क्वाड सेवन की फोर्थ सीट में हूँ और मेरा नाम जिराबू है।
और लग मुझे प्यार से जीराऊ विंग्ड साइथर के नाम से बुलाते हैं। मैं बहुत स्किल्ड वाला हूँ। हवा में देखो, मेरी काउंटलेस ब्लेड्स तुम्हारे को मारने वाली है। तभी उरियो अपने एरो के एक ही बार में सारी ब्लेड्स को ख़त्म कर देता है। तभी सोल रिपर वापस से जानपाक्टो निकालता है तो उरियो जानपाक्टो को तोड़ देता है और सोल रिपर बहुत इंजर्ड हो जाता है। फिर सीन शिफ्ट होता है, एक कैप्टन अपने सोल रिपर टीम को बोलता है, वो सब ह्यूमंस के मेरे सामने ज़िंदा लाना, मुझे उन पर रिसर्च करनी है। तभी एक बटरफ्लाई आती है और एक लड़की पर बैठ जाती है। लड़की का नाम नेमू होता है। वो बटरफ्लाई कुछ मैसेज लेके आई थी तो कैप्टन पूछता है, क्या मैसेज है? तो नेमू बोलती है, अभी रियोका ने इलेवन स्क्वाड के इकाकू मदारामे को हरा दिया है। तभी कैप्टन बोलता है कि, कि रियोका ने हरा दिया मदारामे को, तो फिर ये रियोका कुछ इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो कैप्टन पूछता है, केनपाची किधर है? तो नेमू बोलती है, उन वो रियोका को ढूँढने पहले ही निकल गए हैं। तो कैप्टन बोलता है, तो उसे कुछ पता नहीं होगा इस सब के बारे में, तो हमें सबसे पहले उन रियोका को ढूंढना होगा। तभी सीन योरोइची पर शिफ्ट होता है। वो बोलता है, मुझे केनपाची का स्पिरिचुअल प्रेशर फील हो रहा है, तो वो अपने रास्ते में तुम संभाल कर रहना इचिगो। फिर हम गांजू को भागते हुए देखते हैं, फिर हम चैट को देखते हैं, फिर हम उरियो और ओरिहिमे को भी देखते हैं। तभी एपिसोड खत्म।